नमस्कार श्रोताओं, आप सभी का स्वागत है Kahani Kendra में। मेरा नाम है मलय भट्टाचार्य। आज मैं आपको सुनाने वाला हूं लेखक फणीश्वरनाथ रेणु की लिखी हुई कहानी रसूल मिसतिरी। कहानी शुरू करने से पहले सभी से ये निवेदन है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया है, वे चैनल को SCRIBE करके उसका एक बेशकीमती हिस्सा बन जाइए, ताकि आने वाले दिनों में अपलोड होने वाली अच्छी अच्छी कहानियां आप सुन सकें। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। बहुत कम अरसे में ही इस छोटे से गंवारू शहर में काफी परिवर्तन हो गए हैं, आशा से अधिक और शायद आवश्यकता से भी अधिक। स्कूल और हॉस्टल की भव्य इमारत को देखकर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कि आज से महज आठ साल पहले अधिकांश क्लास पीपल के नीचे लगते थे। बरसात की रात में हॉस्टल के छात्र टूट टाट घर टपकत खटियो टूट की पुनरावृत्ति करते थे। शहर भर का कूड़ा जिस स्थान पर फेंका जाता था, वहीं आज विशाल टाउन हॉल है, क्लब है और पुस्तकालय है। गफूर मियां का चमड़े का गोदाम तस्वीर महल हो गया है। कभी उस गली से गुजरने के समय भगिया मेहतरानी भी होंठ सिकोड़कर नाक पर आंचल डाल लेती थी, और आज तो स्वच्छता और पवित्रता की पुतली मिस छाया भी उस गली में मन ही मन गुनगुनाने की चेष्टा करती है। हमको भी हैं प्यारी हमारी गलियां। खलीफा फरीद की फटफटाने वाली फटीचर सिंगर मशीन और उनकी कैंची की काट छांट के दिन लग गए हैं। मॉडर्न कट फिट के लत्तू मास्टर का जमाना है। रेस्टोरेंट और टी स्टॉलों की संख्या तो शाक भाजी की दुकानों से भी बढ़ गई है। युद्ध और महंगी के बावजूद नई नई स्कीमें बन रही हैं, बिगड़ रही हैं। शहर का पूरा काया पलट हो गया है। लेकिन सदर रोड में उस पुराने बरगद के बगल में रसूल मिसतिरी की मरम्मत की दुकान को तो जैसे जमाने की हवा लगी ही नहीं। कोई परिवर्तन नहीं, कुछ नवीनता नहीं। फटी हुई दरी पर बैठकर मरम्मत के काम में मगन रसूल और उसका बेटा रहीम, दोनों के बैठने की जगह भी नहीं बदली। आसपास में मरम्मत के लिए आई हुई चीजें, साइकिल के पुराने चक्के, tube, seat, pedal, chain, handle, brake, Petromax, stove, harmonium, gramophone वगैरह। इर्द गिर्द बिखरे हुए औजार, छोटे बड़े पेंच, एक काठ के पुराने बक्स में प्रायः सभी चीजों के पुराने पुर्जे, रेंच, रेती, छेनी, हथौड़ी, पेचकस, टूटे स्प्रिंग आदि आदि आदि। पास में ही एक छोटी सी पुरानी अलमारी में पुराने और नए डिजाइनों के छोटे बड़े बिगड़े हुए टाइम पीस, डनलप ट्यूब के दो तीन खाली डिब्बे, छोटी बड़ी कितनी ही चीजें, पर सब पुरानी और बिगड़ी हुई। अलमारी के ऊपर पुराने ग्रामोफोन का एक चोंगा औंधाया हुआ। दीवार पर डनलप और गुडईयर तथा वॉच कंपनियों के चौंतीस, छत्तीस और अड़तीस के पुराने कैलेंडर। मिस कज्जन की एक फटी हुई रंगीन तस्वीर।
दो दीवार घड़ियाँ, एक बिना डायल की, दूसरी बिना पेंडुलम की। बिना पेंडुलम वाली घड़ी पता नहीं कितने दिनों से तीन बजा रही है। दूसरी अपने आंतरिक यंत्रों का प्रदर्शन कर रही है। उसकी स्प्रिंग के पास ही मकड़ी ने अपनी जाली लगा दी है। दूसरी ओर रहीम बैठा चुपचाप काम कर रहा है। टीन की कुर्सी पर बैठकर ग्राहक अपनी बिगड़ी हुई चीजों को बनते देख रहा है। सामने के बरगद के तने पर जहाँ रोज नई दुकानों के विज्ञापन, दवाइयों के पर्चे, नेशनल वॉर फ्रंट के नारे, सिनेमा के इश्तेहार चिपकाए रहते हैं, एक पुरानी टीन की तख्ती न जाने कितने वर्षों से लटक रही है, जिस पर टेढ़े मेढ़े अक्षरों में लिखा हुआ है, रसूल मिस्त्री, यहाँ मरम्मत होता है। इस साइन बोर्ड पर बहुत दिनों से पढ़े लिखे लोगों की मंडली ने टीका टिप्पणी की है, व्यंग्य कसे हैं और रसूल के सामने संशोधन के प्रस्ताव रखे गए हैं, पर आज भी वो तख्ती उसी तरह लटक रही है। हाँ, किसी शैतान लड़के ने खल्ली से उस पर लिख दिया था, यहाँ आदमी की भी मरम्मत होती है, सो उसे मिटाने की कोई आवश्यकता शायद नहीं समझी गई। रसूल मिस्त्री, मझोला कद, कारीगरों सी काया और नुकीले चेहरे पर मुट्ठी भर गंगा जमनी दाढ़ी। साठ वर्ष की लंबी उम्र का कोई भी विशेष लक्षण शरीर पर प्रकट नहीं हुआ। फुर्ती चुस्ती जवानों से भी बढ़कर। सादगी का पुतला, मोटिया कपड़े की एक लुंगी और कमीज, पान, चाय और बीड़ी का भक्त। कभी हाथ पर हाथ धरकर चुपचाप बैठना वो जानता ही नहीं। गप्पी भी नंबर एक का, पर अपनी ज़िम्मेदारी को कभी ना भूलने वाला। काम के साथ ही साथ वो बातचीत का सिलसिला भी जारी रख सकता है। तो समझे ना जी, दो जख बहिश्त, सरग नरक सब यहीं है, यहीं। अच्छे और बुरे का नतीजा तो यहीं मिल जाता है। रामचंद्र बाबू को देखो ना। अरे रहीम, जरा पेचकस फेंकना तो। हाँ तो रामचंद्र बाबू। अरे भाई छोटा वाला, छोटा वाला, रह गए पूरे भोंक तुम इससे। हाँ यही। रहीम, रसूल मिस्त्री का एकमात्र पुत्र, सांवला सा हट्टा कट्टा जवान, परम पितृभक्त और आवश्यकता से अधिक नम्र। बाप की मौजूदगी में कभी उसे मुँह खोलते बोलते नहीं देखा गया। जहाँ दो चार आदमी काम लेकर आए कि उसकी सहिष्णुता की परीक्षा आरंभ हो जाती है। छोटी सी गलती पर रसूल मियां पिनक उठते हैं। दिन भर काम में जुटे रहने पर भी आलसी, कामचोर, लापरवाह और कभी-कभी आवारा की उपाधि भी उसे मिल जाती है। रसूल मियां बकते रहते हैं और वो शांत होकर चीज वाले को समझाता रहता है। इसका स्प्रिंग टूट गया है और होल्डी नट। बस रसूल मियां इसमें भी अपनी टांग अड़ा देते। देखें कहाँ क्या हुआ है। हूं, वाह रे लड़के, सिर्फ स्प्रिंग टूटा है। अच्छा ले, हम नया स्प्रिंग फिट कर देते हैं, होल्डिंग नट भी बदल देते हैं। मशीन चलाकर रिकॉर्ड यानी रिकॉर्ड बजा दे तो समझें कि हो गया पक्का मिस्त्री। अरे उलुआ, बैलेंस कैसे ठीक होगा, बैलेंस। रहीम अपने होठों पर एक सलज्ज मुस्कान लाकर निगाहें नीची कर लेता।
शहर से दो मील पूरब एक छोटी सी बस्ती में मिस्त्री का घर है। मिस्त्री के पूर्वज कभी खुशहाल किसान थे, पर आज तो जायदाद के नाम पर तीन झोपड़ियां और मवेशियों में कुछ बकरियां और मुर्गे मुर्गियां रह गई हैं। आमद का ये हाल है कि जिस दिन दुकान बंद, उस दिन खाना बंद और खर्च नवाबी। तीसों दिन कबाब और कलिया, हलवे और सेवैयां ही पकती हैं। बेटा और पतोहू तो कुछ कहने से ही रही, रह गई बुढ़िया। सो वो बेचारी अपनी जवानी के दिन से ही काट कपट, कम खर्च और संचय के सभी तरीकों को आजमा कर हार गई है। मियाँ रसूल की उमर खयामी फिलॉसफी के आगे उसकी कोई भी दलील न कभी टिकी और न कभी उसकी कुछ सुनी ही गई। पर वो है कि बोलने से अब भी बाज नहीं आती। ज्यों ही रहीम के हाथ में किसी चीज की पोटली देखती, पूछी तो बैठती, पोटली में का हो रहीम? कलेजी है, रहीम मिनमिना कर उत्तर देता। कितना है? सेर भर? का भाव दिया है? अल्लाह, दो रुपए सेर। आग लगे ऐसी जीभ में, दो रुपए सेर कलेजी। हम पूछे हैं तो उसे रहीम की अल्लाह तोरे कब अक्किल दे। मियाँ के सिर पर तो खबूत सवार है, खबूत। तोरे मुंह में अल्लाह ताला ने बोली न दिया है। बुढ़िया बैठकर कलेजी के शौक को कोसती रहती। रहीम चुपचाप वहां से खिसक जाता। बुढ़िया की गोद में बैठा हुआ पोता कलेजी की पोटली की ओर बार बार झपटता और बुढ़िया उसको बार बार रोकती। हाय हाय, हमरे तक कुछ न सूझे है। घंटों वो बड़बड़ाती रहती। बाप बेटे दोनों की बुद्धि मारी गई है। जमाना देख कर नहीं चलते। खाने पीने के पीछे लोगों की जो दुर्गति हुई है आदि। आंखों देखी घटनाओं का उदाहरण दे देकर यह साबित करती है कि ऐसे चटोर मरने के समय कफन के लिए भी कुछ नहीं छोड़ जाते। वो अपनी किस्मत को ठोंकती रहती कि ठीक इसी मौके पर मियाँ रसूल आ पहुंचते। सबसे पहले जवाब तलब करते कि कलेजी अब तक इस तरह क्यों पड़ी हुई है। बुढ़िया मुंह लटकाए चुप रहती। रसूल मियाँ अंदर जाकर मिर्जई खोल आते, ओसारे पर जम कर बैठ जाते। पतोहू गुड़गुड़ी दे जाती। दो वर्ष का नटखट पोता करीम दादी की गोदी को छोड़कर दादा की गोद में आकर बैठ जाता और दादी की ओर उंगली दिखलाकर तोतली बोली में दादी की शिकायत करने लग जाता। खित खित बुढ़िया, अर्थात खिट खिट बुढ़िया। इनाम में लेमन चूस और बिस्कुट पाकर जोर जोर से पुकार पुकार कर दादी को चिढ़ाने लगता है, खित खित बुढ़िया, है खित खित बुढ़िया। रसूल मियाँ गुड़गुड़ी में कश लगाते और गंभीर हो जाते। फिर पूछते, हम तोरे पूछे हैं रहीम की अम्मा कि आखिर तेरी ये रोज रोज की खिट खिट की आदत कब छूटेगी? जब देखो तब वही हाल, जब सुनो तब वही बात। आखिर हम पूछे हैं कि तोरे लाज शर्म। चुप रहा, लाज शर्म के बात मत बोला। बुढ़िया तड़क उठी, चुप करने वाली की ऐसी तैसी। रसूल मियाँ भी गर्म पड़ जाते। हम तो सौ बार नहीं हजार बार कहेंगे कि तोरे लाज शर्म जरा भी नहीं, सब धोकर पी गई है। तेरा बस चले तो सबको फाका करा के छोड़े। शौक से कभी कोई चीज लाओ कि बिना खिट खिट किए चैन नहीं। खिट खिट बुढ़िया। करीम बिस्कुट खाते खाते किलकारी भरकर बोल उठता। बेचारी बुढ़िया रो देती।
अल्लाह ताला उसे उठा ले। अब कौन सा दिन देखने के लिए वो जी रही है? वो इस घर की कौन है? वो क्यों बोले? नेकी की बात कहने से वो बेहया और बेशरम हुई। पतोहू कलेजी की पोटली लेकर काटने लग जाती। रहीम अपनी कोठरी से निकलकर बाहर चल देता, बुढ़िया बैठी सिसकती रहती। रसूल काका हैं घर में? बाहर से कोई आवाज देता है। कौन है? फखरुद्दीन, अंदर आओ, क्या बात है? रसूल मियां गुड़गुड़ी की नली मुंह से हटाते हुए जवाब देते, काका रशीद को दिन से ही पेट मुंह दोनों चले हैं, दवा तो सुनवाइए न करे है, देह भी ठंडा, तो दिन से कान में तेल डालकर सोया काहे था। रसूल मियां बीच में ही बात काटकर उठ खड़े होते। चलो देखें, कुछ नहीं होगा, खट्टा मीठा खाई है, ठीक हो जाएगी, कहकर वो अंदर चले जाते। इस्माइला कैसा है रे फकरू? बुढ़िया पूछती। तोरे दुआ से अब अच्छा है काकी, तू तो अब कभी आती भी नहीं। इस्माइला की माँ कहे है कि काकी नाराज है। दूर पागल, नाराज काहे होवे, करीमा के मारे फुर्सत मिले तब तो। रसूल मियाँ जेब में छोटी बड़ी शीशियां ठूस कर निकल पड़ते। चल, बुढ़िया अपने ही अपने बोलती, जरा ठिकाने से देखी है, जो दवा नहीं रहे शहर से मंगा ली है। दादा के चले जाने के बाद करीम मियाँ धीरे धीरे दादी के पास जाकर बैठ जाते हैं और बेमतलब की हंसी हंसकर संधि प्रस्ताव करने लग जाते हैं। यदि दादी अर्धभुक्त बिस्किट लेकर भी संधि कर ले तो कोई हर्ज नहीं। चल हट शैतान, जा अपने दादा के पास, बड़ा आया वहां से बिस्किट देकर फुसलाने, हम तो खिटखिट बुइया हैं, कहकर वो रूठी सी रहती। पर मियाँ करीम अच्छी तरह जानते हैं कि इन मौकों पर क्या करना चाहिए। जबरदस्ती गोदी में बैठकर अनुपस्थित दादा की शिकायत करने लग जाते हैं। दादा फकड़, दादा चटो, यानी दादा फक्कड़, दादा चटोर। दादी के होठों में छिपी मुस्कान को वो लक्ष्य कर लेता और अजीब भाषा में हंस बोल कर दादी को रिझाने लग जाता, जिसका अर्थ ये हो सकता है कि दादा के साथ तो क्षणिक संधि सिर्फ बिस्किट के लिए हुई थी। देखो कैसे दादा से ढककर बिस्कुट ले लिया। इसी को कहते हैं राजनीतिक दांव पेंच। कलेजी काटते काटते अम्मी आंख दिखाकर कहती, अच्छा आवे हैं तोरे दादा, सब ठगपनी तोरे आज हम बाहर करवावे हैं। करीम मियां भला अम्मी की बात को कैसे बर्दाश्त करें? अम्मी तो घर भर में सबसे कमजोर और हे प्राणी है। करीम मियां ने उसकी खुशामद न कभी की है और न करेगा, और उसकी ये हिमाकत की धमकी दे। थोड़ी देर गंभीर होकर चुप रहने के बाद मुस्कुराती हुई अम्मी को आप डांट देते, चुप यानी चुप फुहड़, आए दे दादा को। अम्मी फिर धमकी देती। इस बार करीम मियां पाजामे से बाहर हो जाते, दादी की गोद से उठ खड़े होते और आसपास प्रहार करने योग्य किसी वस्तु की तलाश करने लग जाते। मोटी लाठी को उठाने में असफल होकर खाली हाथ ही अम्मी पर धावा बोल देते, बाल पकड़कर घसीटने लग जाते। अम्मी चिल्ला उठती, छोड़ शैतान छोड़, नहीं कहूंगी दादा से, छोड़।
दादी हंसती हुई जाकर उसे पकड़ लाती। करीम मियां अपनी भाषा में धमकी देते, फक्कड़ दादा को, अब्बा को और तुमको मारकर घर से बाहर निकाल दूंगा। अगर अम्मी मुंह चिढ़ा देती तो फिर मैदान जंग में उतरने का उपक्रम करने लग जाते, पर दादी रोक देती, सिर्फ दांत कटकटा कर बलबला कर बैठ जाते। दादी और अम्मी इस संकेत को समझती। बुढ़िया कहती, आज दूध पिए के वक्त तोरे रुला के छोड़ेगा, याद रखियो। करीम ने इधर कुछ दिनों से एक नया तरीका निकाला है। दूध पीने के समय वो रह रह कर इसका प्रयोग करता है। अम्मी चीख उठती है, अम्मा रे! और अपनी सफलता पर अम्मी की चीख पर करीम खिलखिलाकर हंस पड़ता है। रसोई घर में पतोहू कलेजी पकाती रहती, बुढ़िया पुकार कर कहती, देखना ज्यादा कड़ा मत कर देना, नहीं तो खाने के समय तूफान खड़ा कर देगा। दो तीन बार बाहर से नमक मिर्च मसाले के संबंध में चेतावनी देने के बाद वो खुद रसोई में पहुंच जाती। पतोहू की गोदी में करीम को देती हुई बोलती, जा बाचा जा, मैं देखूं सालन। पतोहू मुस्कुराती हुई रसोई से बाहर हो जाती। गांव में चक्कर लगाकर रहीम अपनी कोठरी में वापस आ जाता। स्वामी, स्त्री और बेटा तीनों जने मिलकर पुराने जापानी ग्रामोफोन पर कमला झरिया का गीत सुनने में मशगूल हो जाते।
अदा से आया करो पनघट पर, जब तक रहे जिगर में दम, अदा से आया करो।
रसूल मियां जब लौटते तो हाथ में बसंती ताड़ी की लबनी रहती। आंगन में दस्तरखान बिछ जाता। ऊँघते हुए करीम मियां भी उठ बैठते। रिकाबी, बघना और गिलास घसीट घसीट कर दादा के पास ले जाते। तीनों जने मिलकर तृप्तिपूर्वक रोटी कलेजी खाते रहते। बीच बीच में ताड़ी का दौर चलता रहता। बुढ़िया पास में बैठकर परोसती रहती। वाह, सालन तो खूब बना है। सुनते ही बुढ़िया निहाल हो जाती। करीम मियां भी एक आध घूंट पीकर झूमने लगते। लबनी में बची हुई ताड़ी बुढ़िया को सुपुर्द करके रसूल मियां फरमाते, एक गिलास होई है बहू को दे दे, आजकल तो एकदम चमगुदड़ी हो गई है, एक गिलास रोज पी ले तो देह लौट आवे, ताड़ी है ठट्ठा नहीं है। अरे हाँ हाँ, तूने कभी पी ही नहीं तो जानेगी क्या। कुछ देर के बाद ही झोपड़ियों में नींद का साम्राज्य छा जाता। कभी कभी रसूल मियां को रात में उठकर भी कौल में जाना पड़ता था और सारी रात रोगी के पास बैठकर बितानी पड़ती थी। सुबह चुपचाप नाश्ते के बाद ही रसूल मियां शहर को चल पड़ते। दोपहर का खाना रहीम लेकर आएगा। घर से चलने को तो वे चल देते ठीक समय पर, लेकिन खाना लेकर रहीम उनसे अक्सर पहले ही पहुंचता। घर से निकलते ही गांव भर के शादी विवाह, झगड़े, पंचायत, रोग शोक, दवा दारू आदि के संबंध में सलाह लेते देते बारह बज जाते। गांव से बाहर होकर खेतों में काम कर रहे लोगों से खेती बाड़ी के संबंध में दो दो बातें नहीं करें, ये भला कैसे हो सकता है।
अरे महंगू, तेरा मेला वाला बाछा कहाँ है? का कहे मामा, आज दो दिन से ना घास खाता है ना पानी पीता है, भगवान जाने का होए गवा है। बस रसूल मियाँ लौट पड़ते, बाछा को देखकर रोग तजवीज कर जड़ी बूटी बतला देते। सिर्फ इतना ही नहीं, किसके बगीचे में किस पेड़ के आसपास वो जड़ी मिलेगी ये भी बतला देते या स्वयं जाकर ला देते। दुकान पर पहुंचकर अपनी जगह पर बैठते बैठते अपने आप ही बोल उठते, ओह बड़ी देर हो गई। फिर रहीम के काम को कुछ मिनट गौर से देखकर कहते, ला इधर दे देखें, तब तक तुम भोला की गड़ी को देख लो। टूटी कुर्सी पर बैठे हुए व्यक्ति ने कहीं पूछ दिया कि कौन भोला, तो काम के साथ ही साथ भोला की जीवनी शुरू हो जाती। अजी वही भोला, कंग्रेसी भोला है मालूम, जेल में ही बीए पास कर लिया, खूब लड़का है भोला भी। ये देखिए आपकी घड़ी का हेयर स्प्रिंग इतना कमजोर है कि क्या कहा जाए। इसीलिए कहते हैं सस्ता रोवे बार बार। मगर भोला है अपनी धुन का पक्का, वैसे तो बहुत लड़कों को देखा है। सुनने वाला अपरिचित भोला की लंबी चौड़ी दास्तान की भूमिका ही सुनकर धीरज खो बैठता। भाई किस भोला की इतनी तारीफ किए जा रहे हो? अरे वही लंबा लंबा बाल वाला। अरे साहब नहीं, बात काटकर रसूल मियाँ कहते, लंबे बाल वाला तो अबनिंदर है, अबनिंदर। वो भी भोला का ही साथी है, वो भी अजीब लड़का है, कविस्स है, है मालूम, कवित लिखने में उस्ताद है, गौ जैसा सीधा लड़का है, देखने से मालूम होता है, आवारा है मगर। ए हो रसूल काका, चल देखा ता। युवती ग्वालिन सुबकती हुई आकर खड़ी हो जाती। देखा ता भला रसूल काका, दूध के बर्तन फोड़ देलन, हाथ पकड़ के लक्को झक्को। अरे कौन कौन? छत्तीस बाबू के बेटा। सतीश बाबू से नहीं कहा? सतीश बाबू उल्टे हमरे मारे दौड़लन, भागा रामजादी। रसूल मियाँ की त्योरियां चढ़ जाती, काम छोड़कर बड़बड़ाने लगते। जितना अमीर है सब एक नंबर का चुट्टा है, चुट्टा। जाओ तुम जरा सौदागर सिंह को बुला ला तो रे सुदमिया। सुदमिया ग्वालिन आंसू पोंछती चली जाती, पर रसूल मियाँ की बलबलाहट जारी ही रहती। बड़ा रुपयों का गर्मी हो गया है, औरत की इज्जत पर हाथ उठावेगा, शैतान कहीं का। अरे मिस्त्री, इन छोकरियों को कम मत समझो, एक ही खेली खिलाई होती है। भला ऐसी जवान लड़की को शहर में दूध बेचने के लिए जाने की क्या जरूरत? चुप रहिए साहब, ये लड़की मेरी बेटी दाखिल है। गांव की लड़कियां बड़ी सीधी होती हैं, समझे, आपके शहर की तरह नहीं होती। मैं पूछता हूँ, दूध की आमदनी से ही जहाँ पेट चलता हो, घर में इस लड़की को छोड़कर सब बीमार हो तो डॉक्टर को बुलाने दूध बेचने जवान लड़की नहीं आवे तो कौन आएगा बताइए? पर भले आदमी का यही धर्म है कि दूसरे की बहू बेटी को मुसीबत में देखकर उस पर जुल्म करे।
सुदमिया आकर कहती, सौदागर काका घर पर नहीं है। रसूल मियाँ सुदमिया के साथ अकेले ही चल पड़ते। बेला ढलने के बाद कहीं वे वापस आते और बड़बड़ाते हुए दुकान में प्रवेश करते। बच्चू चले एक दिन देहात, सरेआम सड़क पर नहीं पिटवा दिया तो रसूल नाम नहीं। फिर दुकान के एक कोने में बैठी कुंजड़िनों से पूछते, क्यों अब्दुल की माँ, आज बड़ा सवेरे हो गया? बस कुंजड़िनों की टोली टूट पड़ती। कब से बैठे हैं, जरा हिसाब कर दे बुढ़ऊ। ठहरो ठहरो, एक एक करके। हाँ, तोरे कितना करेला रहा हमीदन? तेरह सेर। क्या भाव बेची? चार आने। हाँ, तो तेरह चौका बावन, बावन आना के सवा तीन रुपया। देखें पैसा। हाँ ठीक है। अच्छा तुम्हारा परवल? ए साहब, उधर रहीम को दिखलाइए, हमको अभी फुर्सत नहीं है, देखते हैं नहीं। हिसाब किताब करते, खोटे खरे पैसों की जांच करते करते शाम हो जाती। रहीम काम बंद कर चलने की तैयारी करता। अरे इन लोगों को साथ लेते जा रहीम, शाम हो गई है ना, मैं जरा उधर से होता आऊंगा। कुंजड़िनों की टोली के साथ रहीम चल पड़ता। धेनु शाह की दुकान पर पहुंचकर कुंजड़िन ने दो पैसे की जलेबी और शकरपाला लेने में ही घंटों की देर लगा देती और रहीम सड़क पर खड़ा चुपचाप सबों की प्रतीक्षा करता रहता। रसूल मिस्त्री के यहाँ मरम्मत की हुई चीज पक्की होती है। सब चाहते हैं कि रसूल मियाँ के यहाँ ही अपनी बिगड़ी चीजों को बनवावें, पर वो दुकान पर जमकर बैठता है कहाँ, और जब बैठता भी है तो अधूरा काम बेटे के सिर पर पटक कर कहीं चल देता है। यही लोगों की शिकायत है। पर जरा खरा आदमी है, साफ साफ बात करना जानता है, इसलिए ग्राहक कम आते हैं। वो छोकरा रघु पहले रसूल मियाँ के यहाँ ही नौकर था, आजकल मरम्मत की दुकान खोलकर माला माल हो गया है। पर रसूल मियाँ की दुनिया जैसी थी आज भी वैसी ही है। आज से दस ग्यारह वर्ष पहले की बात है। स्टोव मरम्मत कराने रसूल के यहाँ पहुंचा। स्टोव खोलकर वो देख ही रहा था कि एक अधेड़ देहाती ने आकर भर्राए स्वर में कहा, गहना तो नहीं छोड़ता है, कहता है सूद लाओ। सुनते ही रसूल मियां काम छोड़कर उठ खड़े हुए। मैंने टोका, फिर स्टोव कल होगा। तो मैं स्टोव ले जाता हूं, मैंने जरा चढ़कर कहा। ले जाओ जी, रसूल ने कड़क कर जवाब दिया। यहां किसी की इज्जत पर पड़ी है और किसी को काम की सूझी है। बेचारे की बेटी का आज रात में गौना है, गहना बंधक पड़ा है, महाजन छोड़ता नहीं। मैं अपना स्टोव लेकर मन ही मन प्रतिज्ञा करते हुए वापस हुआ कि कभी इसकी दुकान में ना आऊंगा और न अपने दोस्तों को आने दूंगा। पर आज रसूल मियां को अच्छी तरह पहचान चुका हूं। बचपन की उस प्रतिज्ञा पर आज भी मुझे दुख है। साइकिल मरम्मत के लिए दी है, पंद्रह दिनों से लौट रहा हूं, रसूल मियां से भेंट ही नहीं होती। रहीम कहता है कि उन्हीं से ठीक होगा। किसी दिन संयोग से भेंट भी होती तो देखता हूं उनके जिम्मे साइकिल मरम्मत से भी जबरदस्त काम है। फटे हाल औरतों को कपड़ा दिलाना है। सात दिन से लौट रही हैं। भीड़ में दम घुटवा कर कतार में खड़ी होकर भी खाली हाथ लौट आती हैं। किसी दिन सुनता हूं गांव में मलेरिया जोर से फैला हुआ है, कुनैन मिलता नहीं, इसलिए मिस्त्री कई जड़ी बूटियों का काढ़ा बनाकर आज गांव भर में बांट रहे हैं।
रोज चुपचाप लौट आता हूँ और उस रोज बरगद के तने पर लटकती तख्ती को पढ़ लेता हूँ। रसूल मिस्त्री यहाँ मरम्मत होता है। खल्ली से किसी शैतान लड़के ने जो लिख दिया है, यहाँ आदमी की भी मरम्मत होती है। उसका मन ही मन समर्थन करके भी भूल जाता हूँ कि साइकिल के बिना मुझे बड़ी तकलीफ़ उठानी पड़ रही है। तो श्रोताओं, अभी आप सुन रहे थे लेखक फणीश्वरनाथ रेणु की लिखी हुई कहानी रसूल मिस्त्री। ये कहानी आपको अच्छी लगी या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और अपने जानने वालों में शेयर करिएगा ताकि वे भी इसका आनंद उठा सकें। नई कहानियों को समय पर सुनने के लिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। आप सभी का हृदय से धन्यवाद।